विडियो देखने के लिए सबसे पहले थेंक यू एंड जो आज आपको फर्मूला बताने जा रहे उसको कहते हैं ABS फुल फर्म एप्सलूट फर्मूला जैसे आप देख रहे हैं मैंने कुछ नमबर मेंशन किये हैं और थूँ ABS फर्मूला मैं सारे नमबर को absolute value में change कर रहे हैं जैसे आप देख रहे होगे मैंने जो number mention किये हैं वो positive हैं और negative हैं बट जब मैं उनको ABS फर्मूला के थूँ चेंज कर रहे हैं उस cell को select करके तो वहाँ पे जो result निकल के आ रहे हैं वो सिफ absolute value में आ रहे हैं और इस value का कोई भी positive या negative नहीं है यही reason के वज़े से आप absolute formula यूज कर सकते हैं absolute formula कभी भी positive या negative consider नहीं करते हैं और आपको only value में result मिलेगे यह formula क्यों required है because कई बार क्या होते है कि आप lowest number को highest number से divide करते हो या पहले मालो अगर आप 120 में से 90 में से 120 minus करते हो आपको result minus 30 मिलते हैं और अगर उस minus 30 को आप किसी number से divide करोगे आपको minus में percentage मिलेंगे जो कि incorrect होगे so after अगर आप 90 में से 120 को minus कर रहे हो और आपको 30 के result मिल रहे है अगर आपको उसको change करने होगे कि वो value में आ जाए उसके बाद अगर आप कोई division लगाना चाहो और वो division positive division रहे वहाँ पे उस negative value को आपको ABS use करके value में change करने पड़ेंगे ताकि वहाँ से positive and negative remove हो जाए use of formula this formula helps to calculate the value of a number only irrespective of whether it's a positive value और negative value जैसे मैंने बताए यह value positive है या negative है उसको ignore कर देते हैं यह formula और आपको सिर्फ और सिर्फ value मतब सिर्फ number परते चलते हैं यह इस formula का use है formula meaning calculate only value of number ignore positive और negative details now move into next पर हम जाते हैं formatting details is any formatting required no guys कोई भी formatting की requirement नहीं होगे और आप इस formula को excel के किसी भी version के साथ use कर सकते हैं और यह formula बहुत simple है बट बहुत जगे मैं इस formula को use करते हैं क्योंकि जब भी आप को positive या negative ignore करके division या बाकी formula use करने होंगे so वहाँ पर आपको इस formula की requirement होगी और basically आप इस formula को ऐसे compound formula में बहुत use करते हैं अभी मैंने सिफ single digit mention किये थे अब मैं उसको multiple digit में change करें ताकि आप देख पाऊ समझ पाऊ easily आप पूरा वीडियो चेक कर लो देख लो और आपको समझ में और भी अच्छे आ जाएंगे वीडियो देखने के लिए thank you so much और सारे formula आप आपको सीखने चाहिए excel में thank you so much guys और have a great day झाहिक कर दो देखको काम हम रहा हम आपको में आपको समझ झाहिक झाल झाल